इसे ऐसा कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं। 16 मही, विश्वास की घोषना। मैं घोषना करता हूं कि मैं विशेश, असदारन और आलुकिक हूं। मैं घोषना करता हूं कि मैं एक चंगा करने वाली के रूप में रहता हूं। मैं अपने आसपास के लोगों की जरूरते के प्रती सम्वेंदिन शील हूं। मैं गिरे हुए को उठाता हूं, तूटे हुए को पुर्न स्रप्रित करता हूं और निराश लोगों को प्रोचसाहित करता हूं। मैं करोना और दया से भरावा हूं। मैं स्रिफ एक चमतकार की तलाश नहीं करूँगा, बलके दूसरों के लिए मैं जहां भी जाओंगा, ईश्वर के प्यार और दया को दिखा कर किसी का चमतकार बनूँगा, यह मेरी घोशना है। दीविय स्वस्तिय की स्विकार रोकित। मैं मसीहा में अपने दीविय जीवन की वास्तविता को स्विकार करता हूं। मैं परिस्तियों से प्रबावित नहीं होता हूं, क्योंकि मसीहा मुझ में रहता है। इस प्रकार मैं हमेशा शान्ती और सुरक्षा में रहता हूँ, मेरे स्वस्ति में इश्वर का आशिर्वाद स्पस्थ है और मैं विजेई जीवन जीता हूँ, आमेन। मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ, मैं अपने प्रभू के दरबार में तार की पेड़ की तरह फलता फुलता हूँ, मैं हर मौसम में प्रचुर मातर में फल उत्पन करता हूँ, मैं प्रभू में रस और हरे प्रच से भरा हुआ हूँ, और बुडाफय में भी मैं ताजा और फलता फुलता रहूँगा, मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है, और जो कुछ भी मैं करता हूँ, वह येश्व के नाम में समिर्द होता है, मैं मसीहा येश्व में हर आद्मियतिक आशिरवात का प्राप्त कर मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतर्मन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता है येश्यू के नाम में मैं अपनी शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा अनुभाव की तरह और मैं तुम्हें अंपरमेश्वर के वचल से सरेखित होनी की आग्या देता हूं। में जीवन है, मेरी हडिया, जोड की काटिलेज, सरेखित, मजबूत और डिड़ है, मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उत्कुष रूप से कारिय करते है, मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पुरी तरह से देखती है और मेरे काम काम करते है बहतरीद, मेरी त्वचा एक नवजाज, शीशू और ईश्वर के सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्त है, मेरे बालो के रूम कज गए है, मैं अपने बालो कस्ते रहने की आग्या देता हूँ, और जहां वृद्धी की आविश्यक्ता होती है, मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूँ, मेरे दा के साथ पुर्ण समझ्य में हैं, और अपने कारियों को सामन्य रूप से निश्पादित कर रहे हैं, मेरा पाचन, तंत्र निगले गए, सभी खात्पदार्तों को पचाने, अफशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम हैं, और चाया पच्छी, अफशिष्ट, उत्पात निमित रूप से उस्सरजित होते हैं, में खाने, तकनेक, मीडिया, शितिलता, गपशप, आलसी, आदिक, नींद, सुस्ती और बादियाकारी खरीदारी को सभी प्रकार के व्यस्न को अपने कैद करता हूं, और मसीहा को आग्या करिता में ले आता हूं, जैसे येशु, वै पर कोई अधिकार नहीं है, ईश्वर ने मुझे इन सारे चीज़े पर अधिकार दिया है, मेरा प्रजनन तंत्र प्रयाप मात्र में अच्छी गतिशिलता वाले शकुरानाओं का उत्पादन और जमा कर रहे है, मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्प और मैं मेरी शरीर को किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रिती को येशु के नाम पे मना करता हूँ, आमेन, मेरा संपुर्णा मानव शरीर रचना विग्यान चया पची और शरीर क्रिया विग्यान मसिया येशु में परिपुर्ण है, महीमा हालेलुया, आमेन, पिता इश्वर मुझे प्यार करता है मुझे पता है मैं जानता हूँ आमेन